हेलो साथियों, नमस्कार। दोस्तों, हम हाजिर हैं आपके लिए KSG IAS की एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त Practice Set लेकर, जो आपके आने वाले एग्जाम UPPSC RO/ARO और यूपीपीसीएस 2024 के बेस पर साथियों ये बनी हुई है। आप लोग को पता है khan Sir की है जो नई और बेहतरीन संस्था बनी है civil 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 service exam के लिए KSG IAS Khan global studies. तो साथियों इसी से संबंधित ये खान ग्लोबल स्टडी ने एक बहुत बेहतरीन आपके यूपी से रिलेटेड एग्जाम UP RO/ARO और UPPCS के लिए Practice Set लॉन्च किया है। बहुत ही जबरदस्त Practice Set साथियों, इतनी गजब की है साथियों, एक एकदम ये जो है जो शेडो पेपर होता है बिल्कुल उसी के बेस पर बनाई गई है। ये शेडो पेपर साथियों क्या होता है, जिस तरह से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं बिल्कुल बिल्कुल उसी तरह से, बिल्कुल उसी की परछाई एक तरह से है ये। साथियों इसमें आपको जो सवाल मिलेंगे साथियों आपके आधे से ज्यादा इसमें करंट अफेयर के सवाल होंगे, करंट अफेयर्स के, और जो आधे सवाल हैं साथियों वो GS से संबंधित है, लेकिन वो भी करंट अफेयर से कनेक्टेड हैं, करंट अफेयर्स के बेस पर बनाए गए हैं। इसलिए साथियों बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जबरदस्त आपके मिक्स टाइप के प्रश्न मिलेंगे। ऐसा कोई टॉपिक नहीं होगा जिससे यह Practice Set आपको उससे टच न करवाए। साथियों अगर आपका इसको पीडीएफ चाहिएगा, पीडीएफ अगर आप इसको चाहिए तो आप हमारा इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना जो है टेलीग्राम का लिंक दे दिया हूं, तो उस टेलीग्राम पर लिंक पे जाएंगे तो ये आपको पीडीएफ मिल जाएगा। अगर नहीं मिलेगा तो उस टेलीग्राम पर अगर मैसेज कर देंगे तो भी आपको जो है पीडीएफ भेज दिया जाएगा। तो साथियों बहुत ही जबरदस्त है, आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक से बढ़कर एक फैक्ट, एक से बढ़कर एक कंसेप्ट आपको मिलेगा। यही फैक्ट और कंसेप्ट आपको मजबूती प्रदान करेगा और इसी मजबूती के साथ एग्जाम हॉल में आपका कॉन्फिडेंस मजबूत रहेगा। कॉन्फिडेंस मजबूत रहेगा साथियों, यकीन मानिए आप दुविधा वाले भी प्रश्न कर कर आएंगे। अगर आपका कॉन्फिडेंस लो है तो आप यकीन मानिए आप आता हुआ प्रश्न को गलत करके आएंगे। ये होता है कॉन्फिडेंस की ताकत। कॉन्फिडेंस आता है साथियों अपने पढ़ाई के साथ साथ बेहतरीन प्रश्न, बेहतरीन Practice Set सॉल्व करने से। तो चले हम लोग देखते हैं आज की अपने ये Practice Set का पहला प्रश्न। चलते हैं साथियों, देखते हैं क्या है हमारा पहला प्रश्न आज का। करंट अफेयर से रिलेटेड पहला सवाल साथियों देखें इसमें क्या कह रहा है। पहला सवाल इसमें जो आपसे पूछ रहा है, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल की मिली मंजूरी के अनुसार फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालय योजना, तो ये साथियों ये फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालय योजना से संबंध में कौन सा कथन सही है? तो साथियों आप लोग जानते हैं अभी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने जो फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालय योजना को उसमें मंजूरी दी है, तो ये क्या है? तो साथियों ये साथियों ये केंद्र प्रायोजित योजना है, केंद्र प्रायोजित प्रायोजित योजना जहाँ आ जाए साथियों, केंद्र प्रायोजित योजना, इसका मतलब केंद्र ने शुरू किया है और उसमें राज्य भी सहयोग करेंगे। तो ऐसा होता है, जैसे होता है ना कि पीएम आवास योजना जो होता है तो केंद्र प्रायोजित योजना है, उसमें जो है साठ परसेंट जो है केंद्र सरकार सहयोग करती है, चालीस परसेंट जो है राज्य सरकार, इस तरह से। और पहाड़ी जो राज्य है वहाँ नब्बे दस का रेशियो हो जाता है। तो इसी तरह से केंद्र प्रायोजित योजना का मतलब राज्य भी उसमें सहयोग करेंगे, जिसका कार्यान्वयन विधि एवं न्याय मंत्रालय विभाग द्वारा किया जा रहा है। तो साथियों ये बिल्कुल सही है, पहला वाला कथन, ये फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालय के संदर्भ में ये सही है। और दूसरा ये कह रहा है कि यह धोखाधड़ी और साइबर अपराध से संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए बनाया गया है। तो नहीं साथियों, यह जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनके जो यौन अपराध होते हैं उनके साथ, उनकी सुनवाई के लिए बनाया गया है, जो पॉक्सो के अंतर्गत आते हैं। तो ये दूसरा गलत हो गया आपका, पहला सही है। तो आपसे सही पूछा है कौन सा सही है, तो सही केवल एक है आपके उत्तर, ए केवल सही होगा। और साथियों हम लोग इसमें दूसरा प्रश्न अगर देखते हैं तो इसमें दूसरा कह रहा है कि जैव अवरोध, जैव अवरोध के संदर्भ में कौन सा कथन सही है। तो जैव अवरोध के संबंध में साथियों दो कथन दिया है, दोनों को पढ़कर बताना है कौन सा सही है। तो आप जब पहला वाला पढ़ेंगे, यह जहाज के पतवारों पर विभिन्न जलीय जीवों के संचय को संदर्भित करता है। यह साथियों जो जैव अवरोध है साथियों, यह जहाज के जो पतवार होते हैं, जो उसके सिस्टम होते हैं, उस पर विभिन्न प्रकार के जलीय जीवों का संचय हो जाता है। जलीय जीव उस पर आकर जो है अपना जो है उसको घेर लेते हैं, उसी से संबंधित है। तो ये वाला सही है। यह आक्रामक जलीय प्रजातियों के स्थानांतरण के लिए एक वाहक के रूप में कार्य करता है। जी ये भी सही है आपका। तो यहाँ जो आपका उत्तर होना चाहिए साथियों दूसरे वाले का, आपका उत्तर सी हो जाएगा, विकल्प नंबर सी, दोनों के दोनों सही हैं जैव अवरोधक के संदर्भ में। अब साथियों तीसरा जो हमको दिया है बजट से संबंधित है, उत्तर प्रदेश के बजट से संबंधित। तो उत्तर प्रदेश बजट 2024-25 के संदर्भ में बात कर रहा है कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लिए, क्योंकि एक शहरी चलती है ग्रामीण चलती है, तो ये ग्रामीण की बात कर रहा है, पीएम आवास योजना ग्रामीण के बारे में। तो कितनी राशि आवंटित की गई है, कितनी राशि दी गई है। तो साथियों अभी ये चर्चा में था, आप लोग पढ़े होंगे, लगभग 2000 करोड़। तो दो, 2000 इसमें नहीं है, तो यहाँ पर साथियों यही है उन्नीस सौ तिरपन करोड़ रुपए, विकल्प नंबर बी, इतना जो है पीएम आवास ग्रामीण के लिए दिया गया है। यह उत्तर प्रदेश बजट से संबंधित है। आगे देखें हम लोग, देखें चौथे वाले में भी उत्तर प्रदेश बजट से संबंधित सवाल है। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पर देखते हैं, उत्तर प्रदेश बजट 2024-25 के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ पर कह रहा है उत्तर प्रदेश के बजट से संबंधित 2024-25 वाले संदर्भ में जो सही नहीं है उसी को बताना है। तो साथियों कौन सा सही नहीं है हमको मालूम है कि यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश बजट में जो बात किया गया था, जो ऊर्जा पर खर्च करने के लिए बात की गई थी, वो छह दशमलव सात किया गया था, छह दशमलव सात परसेंट कुल व्यय का, जितना कुल खर्च होगा बजट का तो उसका छह दशमलव सात, तो यहाँ गलत दे दिया है, नौ दशमलव सात दे दिया है।
तो यही गलत हो गया। तो यही साथियों यहाँ पर छह दशमलव सात प्रतिशत होना चाहिए था, तो यही यहाँ पर गलत हो गया। इसका मतलब जब ये गलत है तो ये सब सही है अपनी जगह पर, क्योंकि हमसे केवल गलत पूछा तो गलत डी है, तो डी ही का उत्तर जो है ये प्रश्न चौथे का उत्तर डी हो जाए क्योंकि गलत पूछा है। और बाकी ये तीनों तो अपनी जगह पे सही है कि हाँ व्यय का चौदह दशमलव छह परसेंट शिक्षा के लिए आवंटित किया गया है, कुल व्यय का छह दशमलव दो प्रतिशत स्वास्थ्य के लिए आवंटित किया गया है और इसके व्यय का पांच दशमलव दो प्रतिशत ग्रामीण विकास के लिए आवंटित किया गया। ये सब अपनी जगह पे सही है, केवल डी गलत था। क्यों गलत था कि नौ दशमलव सात जगह छह दशमलव सात होना चाहिए था। आगे देखें हम लोग पांचवा में साथियों, पांचवा में हमसे क्या पूछ रहे हैं, तो पांचवा में करा है कर उछाल क्या इंगित करता है। जो टैक्स में उछाल आता है वह क्या इंगित करता है, वो क्या बताता है। तो साथियों यही बताता है कि जब जीडीपी में एक परसेंट की कर उछाल का मतलब यही होता है, जब जीडीपी में एक परसेंट की वृद्धि देखी जाती है और आपके जो सरकार का जो राजस्व होता है, रेवेन्यू होता है, उसमें एक परसेंट से अधिक की वृद्धि हो जाती है, तो इसी को कर का उछाल कहा जाता है। तो ये बात आपको कहाँ लिखा गया है, यहाँ सी वाले में। जब सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में एक परसेंट की वृद्धि हो जाए और राजस्व में एक प्रतिशत से अधिक की वृद्धि होती है तो कर में उछाल आता है, यानी टैक्स में उछाल। तो विकल्प नंबर सी है कर में उछाल क्या है, यही है। आगे देखें हम लोग छठवें में, तो छठवें में साथियों क्या कह रहे हैं हमसे, ये पूछा जा रहा है कि हाल ही में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, हाल ही में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा किस रिपोर्ट का अनावरण किया गया है। तो किस रिपोर्ट का अनावरण किया गया है साथियों, ये बात पूछ रहे हैं। तो logistic ease across different state reports, जिसका हिंदी में कहता है साथियों कि विभिन्न राज्यों में ये सुगमता यानी रसद की सुगमता का ये संबंधित है। तो यहाँ जो है logistic ease across different state reports, यही जो है इसी का अनावरण किया है वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने। तो ये क्या है साथियों, एक तरह से विभिन्न राज्यों के मध्य जो रसद यानी जो रसद है वो उसका सुगमता से हो, मतलब उसमें कितनी सुगमता है उसके लिए है ये। आगे देखें हम लोग सातवां में क्या है। इस सातवें में साथियों आपसे जो सवाल पूछा जा रहा है ये कह रहे हैं स्वयं सहायता समूह, सेल्फ हेल्प ग्रुप, जिसे हम लोग इंग्लिश में self help group S H G बोलते हैं। तो स्वयं सहायता समूह Bank Bank संपर्क परियोजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही है ये बताना है। कौन सा कथन सही है तो उसे दोनों को कथनों को पढ़कर हमें जो है सही उत्तर देना है। तो साथियों ये बात, यह बचत आधारित सूक्ष्म वित्तीय मॉडल है, आप लोग जानते हैं जो स्वयं सहायता समूह Bank है, तो यह बचत आधारित सूक्ष्म वित्त मॉडल है, यानी छोटा बचत करने का एक छोटा मॉडल है, जिसे उन्नीस सौ बानवे में नाबार्ड के द्वारा शुरू किया गया था। यस, इसी ने शुरू किया था। दूसरा क्या है, इस कार्यक्रम के अंतर्गत बैंकों को बचत खाते खोलने तथा स्वयं सहायता समूहों के लिए रियायती ब्याज दरों पर ऋण उपलब्ध कराने की अनुमति दी गई। जी, दोनों के दोनों बातें यहाँ सही हैं। स्वयं सहायता समूह बैंक संपर्क परियोजना के संदर्भ में, तो यहाँ पर आपका उत्तर सी हो जाएगा, दोनों सही हैं। आगे अगर हम लोग देखते हैं आठवां में क्या है, तो आठवें में साथियों जो हमसे पूछा जा रहा है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय ने अपने संबद्ध कॉलेजों को ए आई, ए आई का मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मतलब एक तरह का रोबोट, एक तरह का मशीन जो आदमी की तरह काम करे, तो ए आई है। तो ए आई और क्लाउड कंप्यूटिंग में मुफ्त ऑनलाइन पाठ्यक्रम प्रदान करने के लिए आईबीएम के साथ साझेदारी की है। तो ऐसा कौन सा संस्था है साथियों, उस संस्था का नाम बताना है हमें। तो अब्दुल कलाम प्राविधिक विद्यालय, तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा। अब्दुल कलाम प्राविधिक विद्यालय ने, ने अपने संबंध कॉलेजों को एआई और क्लाउड कंप्यूटिंग में मुफ्त ऑनलाइन पाठ्यक्रम प्रदान करने के लिए आईबीएम के साथ समझौता किया है। किसके साथ? आईबीएम के साथ। तो ये चीज याद रखेंगे। तो चले हम लोग साथियों, बहुत से ऐसे होते हैं ना प्रश्न है, इसलिए मैं प्रश्न को तोड़, उत्तर बताने से पहले प्रश्न को तोड़ने का प्रयास करता हूं। अगर प्रश्न टूट जाएगा, प्रश्न को आप समझ लिए तो उत्तर देना आसान हो जाएगा, नहीं तो आप आता हुआ उत्तर नहीं दे पाएंगे अगर आपको प्रश्न समझ में नहीं आया तो। तो इसलिए प्रश्न को तोड़ना सबसे बड़ी बात होती है, उत्तर तो मिल ही जाएगा। ये देखें क्या है, हिंदू कुश हिमालय, हिंदू कुश हिमालय के संदर्भ में कौन सा कथन सही है साथियों, ये हमें बताना है। हिंदू कुश, हिंदू कुश हिमालय क्षेत्र, तो ये जानते हैं साथियों, यह जो है माउंट एवरेस्ट और कंचनजंगा जैसी महत्वपूर्ण ऊंची चोटियों पर है। तो साथियों इसका मतलब हिंदू कुश क्षेत्र के बारे में जो दिया है इसके संदर्भ में यही सही है। यह माउंट एवरेस्ट यानी हिंदू कुश हिमालय क्षेत्र जो है माउंट एवरेस्ट और कंचनजंगा जैसी दुनिया की सबसे ऊंची चोटियों का घर है। यस, तो सी वाला यहाँ पर सही है हिंदू कुश हिमालय के संदर्भ में। आगे हम अगर हम लोग देखें दसवें वाले में क्या कह रहे हैं, हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए, हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए, को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन किस पहल के तहत शुरू किया गया है? तो किस तह, किस पहल के तहत शुरू किया गया है साथियों, ये जो हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र है इसको बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन, राष्ट्रीय मिशन किस, किस पस, किस पहल के तहत ये शुरू किया गया है, इसको बताना है हमें। तो साथियों यहाँ पर दिया है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, ये तो नहीं होगा। मेक इन इंडिया ये भी नहीं है। राष्ट्रीय परिवर्तन पर जलवायु कार्य योजना ये भी, हाँ यही है, विकल्प नंबर सी, जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना, यही सही है, विकल्प नंबर सी आपका उत्तर होगा।
देखने से ही लग रहा है यही होगा और बाकी सब तो लग रहा है हाँ वो अलग अलग क्षेत्र के हैं। बहुत से ऐसे उत्तर होते हैं नहीं मालूम है, लेकिन अगर ध्यान से उसको ऑप्शन को देखोगे तो आपको लग जाएगा हाँ इसका यही होना चाहिए। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक, क्या यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में भारत के प्रदर्शन के संदर्भ में कथनों में से कौन सा सही है? तो किस सूचकांक के बारे में बात कर रहा है? यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 के बारे में बात कर रहा है, कौन सा सही है? तो साथियों ये इसको मालूम है, यहाँ पहला वाला जो दिया है, क्या कह रहा है पहला वाले में? पहला वाले में साथियों हमसे कह रहा है कि भारत अपनी रैंकिंग सुधार करके चौवनवें स्थान से उनतालीसवें स्थान पर आ गई। तो साथियों ये बात तो बिल्कुल सही है कि भारत ने अपनी रैंकिंग में सुधार किया है यात्रा पर्यटन वाले में, यात्रा पर्यटन को काफी बढ़ावा मिला, तो चौवन स्थान पर थी जो, वहां से यह उनतालीस पर आई, यानी सुधार हुआ, तो ये बात सही है। और भारत को सांस्कृतिक संसाधन श्रेणी में सर्वोच्च अंक प्राप्त हुआ, नहीं साथियों सर्वोच्च अंक प्राप्त नहीं हुआ है भारत को, ये बात यहाँ पर गलत है, तो ये तो गलत हो गया, सर्वोच्च नहीं मिला है। और यह 2019 के स्तर से 2.1 अधिक हो गया है। तो भारत का समग्र, समग्र ये जो कह रहा है यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2019 के स्तर से 2.1 प्रतिशत अधिक हो गया है। तो साथियों यह 2019 के संदर्भ में साथियों ये जो है ये तो कौन सा तो अधिक नहीं हुआ है, ये 2019 के स्तर से इतना अधिक हो गया है। तो साथियों हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। 11 वाले में आपसे क्या पूछ रहे हैं, आपको दिया है, करा है यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024, यात्रा और पर्यटन विभाग विकास सूचकांक 2024 के संदर्भ में भारत के प्रदर्शन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 के में बताना है कि भारत के प्रदर्शन से संबंधित आपको यहाँ तीन कथन दिए गए हैं, तीनों को पढ़कर सही उत्तर देना है। तो आपको मालूम है साथियों इस साल भारत ने चौवनवां स्थान प्राप्त किया है, पिछले साल उनतालीसवां था, तो उनतालीस पिछले साल चौवनवां था, तो इस साल भारत ने 39 स्थान प्राप्त किया, यानी भारत के रैंकिंग में सुधार आया है। तो ये बात सही है कि भारत ने सुधार करके चौवनवें स्थान से जो है उनतालीसवें स्थान पर आ गया इस साल, तो इसका मतलब भारत में सुधार हुआ है यात्रा पर्यटन विकास सूचकांक में, ये बात सही है। तो यहाँ कह रहा है कि भारत को सांस्कृतिक संसाधन श्रेणी में सर्वोच्च अंक प्राप्त हुए, साथियों गलत, ये नौवां अंक प्राप्त हुआ है, तो ये नौवां स्थान सर्वोच्च नहीं प्राप्त हुआ है, तो ये बात आपका यहाँ गलत हो गया, तो ये गलत हो गया। और जब बात कर रहे हैं हम यहाँ पर देखें तीसरा वाले में क्या है, भारत का समग्र यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक यानी टीडीडीआई 2019 के स्तर से 2.1 परसेंट अधिक हो गया है। समग्र बात कर रहा है तो साथियों 2.1 परसेंट कम हुआ है, तो कम हुआ, रैंकिंग में सुधार हुआ है, लेकिन ये समग्र रूप से बात किया रहा है इतना कम हुआ है, अधिक नहीं हुआ है। तो अधिक की वहां जो लिख दिया ये गलत है, इसका मतलब ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। सही कौन है? सही केवल एक है, विकल्प नंबर ए, ग्यारह का ए हो जाएगा हमारा, तो यही सही है साथियों। आगे हम लोग चलें, देखते हैं क्या है हमारा बारहवें वाले में। तो यहाँ बारहवें वाले में जो हमसे पूछ रहे हैं, तो इसमें कह रहा है हाल ही में किस देश ने पूर्व मानसून उष्णकटिबंधीय पूर्व मानसून उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान का नाम रेमल, अभी साथियों जो आया था रेमल चक्रवाती तूफान, तो यही पूछ रहा है जो पूर्व मानसून यानी मानसून पहले उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो आया था जिसका नाम रेमल रखा गया, इसने पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के तटीय क्षेत्रों को प्रभावित किया। यस, इतनी बात तो सही क्या है, आपको इतनी जानकारी दिया है। अब आपसे पूछना चाह रहा है तो इसका जो है नाम किसने रखा, जो है रेमल नाम जो रखा गया इसका, तो यह जो है किस देश ने रखा है इसका नाम? तो साथियों इसका नाम ओमान ने रखा है रेमल, विकल्प नंबर सी हो जाएगा, बारह का सी, ओमान ने रखा है। तो आगे देखें हम लोग, ओमान का ये साथियों यहाँ जो रेमल दिया है, रेमल का एक जो अरबी अर्थ है एक तरह का ये, तो इसका अर्थ जो होता है रेत होता है, रेत जिसे हम लोग बालू कहते हैं। आगे देखें हम लोग तेरह में, तेरह में साथियों क्या पूछ रहे हैं, जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में उष्णकटिबंधीय शब्द, उष्णकटिबंधीयकरण शब्द का क्या अर्थ है? तो जलवायु परिवर्तन में एक शब्द यूज होता है उष्णकटिबंधीय नहीं, उष्णकटिबंधीयकरण, उष्णकटिबंधीयकरण जिसका शब्द क्या होता है, उसके शब्द अगर इंग्लिश में हम लोग अगर देखें तो इसको साथियों इंग्लिश में जो कहा जाता है ट्रॉपिकलाइजेशन, तो ये होता है। तो यहाँ उष्णकटिबंधीयकरण शब्द का जो अर्थ है इसका क्या होगा, तो ये आपसे पूछ रहे हैं, उष्णकटिबंधीकरण का अर्थ आपसे पूछा जा रहा है। तो साथियों जानते हैं जो बढ़ते समुद्री या जो समुद्र में जो तापमान बढ़ने के कारण तो जो है समुद्री प्रजातियों का आगे बढ़ जाना, यानी जो ठंड की ओर बढ़ जा रही हैं, तो उसी से यह संबंधित है। तो साथियों यहाँ जो आपका उत्तर होगा बी होगा। यदि बढ़ते यानी समुद्र का तापमान जो बढ़ रहा है, बढ़ने के कारण उष्णकटिबंधीय समुद्री प्रजातियां जो हैं वो ध्रुवों की ओर चली जा रही हैं। जैसे ये हो गया, ये ग्लोब हो गया और ये समुद्री तापमान बढ़ेगा तो ये ध्रुव की ओर जाएंगे, पोल की तरफ जाएंगे, क्योंकि पोल की तरफ जाने से, उच्च अक्षांश की तरफ जाने से हमारी जो है वो गर्मी कम होने लगती है। तो गर्मी से बचने के लिए, तापमान से बचने के लिए लोग प्रजातियां जो हैं उष्णकटिबंधीय समुद्री प्रजातियां ध्रुवों की ओर पलायन हो रही हैं और ध्रुवों की जो प्रजातियां हैं वहां के लिए खतरा हो रहा है। तो इसलिए यह चर्चा में आई थी, विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका। आगे हम लोग अगर देखें चौदह में, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा स्थापित, विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा स्थापित उष्णकटिबंधीय चक्रवातों पर पैनल का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? उष्णकटिबंधीय चक्रवातों पर जो पैनल बैठता है साथियों, वो उसका प्राथमिक उद्देश्य क्या है, वो क्यों होता है पैनल? तो यहाँ पर साथियों जो चक्रवातों के प्रबंधन में क्षेत्रीय प्रयास, यानी जो चक्रवात आते हैं उसको मैनेजमेंट करने में क्षेत्रीय प्रयासों का क्या समन्वय होगा, कोई जो है जो चक्रवात आता है वो किस हद तक प्रभावित कर सकता है, उसकी चुनौतियां क्या है, उससे कैसे निपटा जाए, यही सब होता है। तो विकल्प नंबर बी हो जाएगा, चक्रवात के प्रबंधन में क्षेत्रीय प्रयासों का समन्वय करना। आगे देखें हम लोग पंद्रह में, तो पंद्रह में साथियों जो हमसे पूछा जा रहा है प्रशासनिक सुधारों के संशोधित योजना के संदर्भ में, प्रशासनिक सुधारों के संशोधित योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? इन दोनों कथनों को पढ़कर हमें सही उत्तर देना है साथियों। बहुत बढ़िया। तो आगे देखते हैं कौन सा हमारा हो, होना चाहिए। तो प्रशासनिक सुधारों के लिए संशोधित योजना जो है, यह योजना कार्मिक लोक और शिकायत, कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय के अंतर्गत आती है। यह साथियों बिल्कुल सही कह रहा है, इसी के अंतर्गत आती है और 2024-25 और 25-26 के दौरान क्रियान्वित किया जाना है। यस, तो दोनों बातें सही हैं। प्रशासनिक सुधारों के संशोधित योजना जो है उसके संदर्भ में विकल्प नंबर सी। ये साथियों ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि प्रशासन की भूमिका में तेजी लानी है, उसको अच्छे से कार्य सके, बेहतरीन ढंग से कार्य कर सके, इसलिए प्रशासनिक सुधारों के लिए एक संशोधित योजना आई है, तो जिसको लागू किया जाएगा 24-25 और 25-26 के दौरान। दोनों सही बातें हैं इसके संदर्भ में। आगे देखें हम लोग 16 में, तो सोलहवें में हमसे क्या पूछा रहा है? भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसी की बात कर रहा है। तो भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम, जिसे इंग्लिश में कुछ लोग जो टेक्निकल टर्म होते हैं उसे इंग्लिश में देख लिया करिए, national payment corporation of India, जिसे हम लोग एनपीसीआई बोलते हैं। तो एनपीसीआई के संदर्भ में दो बातें दी गई हैं साथियों हमें, उन्हीं दोनों को पढ़कर बताना है कि कौन सा सही है ये एनपीसीआई के संदर्भ में। तो भारत में आप लोग जानते हैं एनपीसीआई जो होती है, हम लोग जो पेमेंट करते हैं गूगल पे, फोन पे, ये सब, ये भारत में खुदरा यानी फुटकर भुगतान और निपटान प्रणाली के संचालन के लिए एक प्रमुख संगठन है। यस, बिल्कुल सही कहा इसने, हम सब इससे परिचित हैं। यह भारत के, यह भारतीय रिजर्व Bank यानी आरबीआई और भारतीय Bank संघ की एक पहल है। जी, दोनों की दोनों बातें सही हैं इस सोलहवें से, तो उत्तर हमारा सी हो जाएगा, विकल्प नंबर एक और दो दोनों सही हैं। आगे देखें, सी सही है मतलब कथन एक दो दोनों सही है। आगे देखें सोलहवें में, तो सोलहवें में साथियों हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें और उन्हें सही कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। तो साथियों कुछ घटनाएँ दी गई हैं, उन घटनाओं को आपको विचार करना है और विचार करके सही उत्तर देना है कौन सा सेट सही है। कालक्रम में बताना है कि पहले कौन सी घटनाएँ हुई, फिर उसके बाद कौन सी घटना, फिर उसके बाद कौन सी घटना, फिर उसके बाद कौन सी घटना। तो ये सब जानने के लिए हमें एक मोटी मोटा इसका डेट पता होना चाहिए, आंकड़ा, हाँ ये कब हुई थी या कब नहीं, तो इसके बारे में जानना है। तो गांधीवादी जो योजना का प्रकाशन हुआ था साथियों, यह 1944 में हुआ था। कब हुआ था ये? 1944 में। और ये सर्वोदय का यहाँ जो ये सामने गलत लिख दिया यहाँ पर, तो गांधीवादी योजना का जो हुआ था तो 1944 में हुआ था निर्माण, और सर्वोदय योजना का प्रकाशन जो हुआ था 1950 में हुआ था साथियों। और राष्ट्रीय योजना कार्य समिति जो हुई थी साथियों 1938 में इसकी स्थापना हुई थी, 1938 में। और फिक्की प्रस्ताव की जो सिफारिश हुई थी साथियों, जो फिक्की प्रस्ताव की सिफारिश हुई थी, तो ये शायद जो है ये 1934-35, हाँ 1934 में आई थी साथियों, ये 1934 के आसपास। तो यही सही है। तो मैंने सारा डेट लिख दिया है, अब आप लोग क्रम से सजा सकते हो। इसका मतलब सबसे पहले कौन सी घटना हुई थी, ये चौथी वाली हुई थी सबसे पहले, ये यानी विकल्प में सबसे पहले चार रहना चाहिए। तो देख रहे हैं विकल्प नंबर सी में सबसे पहले चार है, तो बिना देखे हमको जो है, बिना सेट किए हमें उत्तर धड़ाक से मिल गया। इसके बाद साथियों एक नंबर वाला होगा अड़तीस, उसके बाद हमारा ये गांधीवादी योजना चौवालीस, फिर अंत में तीन होगा सर्वोदय वाला। तो चले हम लोग इसी तरह से आप भी लगाया करिए। तो देखें हम लोग यहाँ पर साथियों क्या दिया है हमको, यहाँ पर दिया है साथियों एक टर्म दिया है हमें रिवर्स फ्लिपिंग। रिवर्स फ्लिपिंग शब्द किससे संबंधित है साथियों? तो रिवर्स मतलब आप लोग जानते हैं उल्टा, फ्लिपिंग। तो रिवर्स फ्लिपिंग जानते हैं साथियों, जो विदेशी स्टार्टअप द्वारा अपना निवास स्थान भारत में स्थानांतरित करने और भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होने की प्रवृत्ति जो है, यही है। तो विकल्प नंबर यहाँ पर होना चाहिए ये जो विदेशी स्टार्टअप है, जो अपने यहाँ स्टार्टअप ही हो, भारत में अपना निवास स्थान ट्रांसफर अपने यानी अपना निवास स्थान भारत में करने और भारतीय जो स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होने के लिए जो प्रवृत्ति है, इसी को रिवर्स फ्लिपिंग कहा जाता है। तो इस टर्म को याद रखिएगा, ये चर्चा में रहा है हमेशा। तो आगे देखें हम लोग, ऐसे ऐसे टर्म आपको पूछ लिए जाएँगे, क्योंकि यह कोई हल्का फुल्का क्वेश्चन नहीं, दमदार प्रश्न है, है तो अपने आप में सरल, लेकिन ऐसे ही प्रश्न आते हैं, एकदम नहीं ये नमकीन की तरह है, हाँ गांधी जी की धोती, लुंगी, कुर्ता, ये सब के बारे में नहीं है, ऐसे ही प्रश्न आए क्योंकि कंपटीशन कड़ा है। तो ऐसे प्रश्नों को हमें याद रखना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा।
तो आगे हम लोग 19 वाले में अगर देखते हैं तो यहाँ पर हमें क्या मिलना मिलना देख रहा है, मॉडल आधारित ऋण के संदर्भ में। मॉडल आधारित ऋण के संदर्भ में दो कथन दिए गए हैं और कौन सा सही है वो सही करके हमें बताना है कि हमें सही उत्तर देना है। तो देखें, इन दोनों प्रश्नों को पढ़ेंगे तो हमें उत्तर पता लग जाएगा। मॉडल आधारित ऋण एक दूरस्थ और स्वचालित ऋण देने की प्रक्रिया है। यह साथियों दूर के हो और ऑटोमेटिक ऋण वहाँ ट्रांसफर हो जाए, उनको आना नहीं पड़ेगा, इसलिए यह जो है इसके आधार पर यह है। तो ये बातें हमारी जो है सही है, पहला वाला। और यह ग्राहक अधिग्रहण, ऋण मूल्यांकन, ऋण अनुमोदन, संवितरण, वसूली और संबंधित ग्राहक सेवा के लिए डिजिटल प्रौद्योगिकी का उपयोग किया जाएगा। यस, क्योंकि डिजिटल दे रहा है तो डिजिटल ये ले भी सकता है, ये नहीं कि आपको खोजने नहीं आएगा, आप जहां हो तो इसके लिए इतनी टेक्नोलॉजी का प्रयोग है इसमें। तो दोनों बातें सही है यहाँ पर, सी आपका उत्तर हो जाएगा मॉडल आधारित ऋण के संदर्भ में। तो आगे देखें हम लोग क्या कह रहे हैं। तो साथियों भारत माता, ये जो सॉरी भारत माला, भारत माला चरण जो फर्स्ट आया है, इसकी सीमा को कितने वर्ष के लिए बढ़ाई गई है? तो साथियों इसकी सीमा को जो है छह वर्ष के लिए बढ़ाई गई है। विकल्प नंबर आपका ये सी हो जाएगा, ये रोड से संबंधित है। आगे देखें हम लोग 21 में क्या कह रहे हैं। तो 21 वाले में जो आपसे पूछा जा रहा है, कौन सी विशेषताएं घरेलू प्रणालीगत के रूप में महत्वपूर्ण बैंकों को प्रणालीगत रूप देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं? ऐसी कौन सी विशेषताएं हैं साथियों, आपसे वो विशेषता जानना चाह रहा है। क्या जानना चाह रहा है वो विशेषता। ऐसी कौन सी विशेषताएं घरेलू प्रणालीगत रूप में महत्वपूर्ण बैंकों को प्रणालीगत रूप देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, तो वो आपसे जानना चाह रहा है। तो साथियों आकार, अंतर अंतर न्याय क्षेत्र संबंधी गतिविधियां, जटिलता, प्रतिस्थापन और अंतर संबंध का अभाव, तो इन्हीं सब समस्याओं से ये हैं। ये विकल्प नंबर ए आपका यही सही होगा इसके संदर्भ में। तो आगे हम लोग देखते हैं, ये जो है साथियों, ये जो घरेलू मतलब ये कारक जो है, ये घरेलू वित्तीय प्रणालियों को मजबूती प्रदान करने के लिए लाई जा रही है। तो आगे हम लोग देखें 22 में क्या है, जम्मू कश्मीर और राजौरी पुंछ सेक्टर में ऑपरेशन सर्व शक्ति का मुख्य लक्ष्य क्या है? तो जम्मू कश्मीर और राजौरी पुंछ सेक्टर में साथियों ये ऑपरेशन सर्व शक्ति जो चलाया जा रहा है, इसका मुख्य लक्ष्य क्या है, इसके बारे में बताना है। तो साथियों आतंकवादी समूह से है, विकल्प नंबर ये सी हो जाना चाहिए, आतंकवादी समूह से संबंधित है। तो साथियों यह जो है एक सैन्य अभियान कह सकते हैं एक तरह का है ये। तो जो बार बार वहां जो सैनिक हमले हो रहे थे, अपने सैनिकों की जान जा रही थी, उसी के जवाब में ये चलाया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य ये है आतंकवाद से सुरक्षा प्रदान करना। आगे देखें हम लोग तेईस के, वैश्विक जोखिम धारणा सर्वेक्षण, वैश्विक जोखिम धारणा सर्वेक्षण प्रतिवर्ष किस संगठन के द्वारा जारी किया जाता है? तो साथियों किस वर्ष के द्वारा जारी किया जाता है? विश्व आर्थिक मंच, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। जो विश्व के मध्य जो जोखिम आते हैं तो उसको कैसे मैनेजमेंट किया जाए, उसकी चुनौतियों से कैसे निपटा जाए, इसी से संबंधित होता है। तो विकल्प नंबर सी हो जाएगा वैश्विक जोखिम धारणा सर्वेक्षण हर साल किस संगठन द्वारा जारी होता है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। आगे देखें 24 में, तो 24 में हमसे क्या पूछ रहे हैं? हाल ही में सर्व सर्वोच्च न्यायालय ने सरिस्का बाघ अभ्यारण्य के पास की खदानों को बंद करने का आदेश दे दिया है। तो सरिस्का बाघ अभ्यारण्य के पास की जो खदान है साथियों, खदानें हैं, माइंस है, उसको जो है बंद करने का आदेश दे दिया। तो यह निर्णय भारत सरकार में बाघ अभ्यारण्यों की कानूनी स्थिति के बारे में क्या बताता है? तो आप लोग को मालूम है साथियों, जो बाघ अभ्यारण्य क्षेत्र होते हैं, टाइगर जो रिजर्व जो क्षेत्र होते हैं, ये सब वो अन्य स्थानों की तुलना में यहाँ का कानून मजबूत होता है, इसलिए यहाँ के साथ छेड़छाड़ नहीं किया जा सकता। तो इस बारे में आपको जो क्या कहा जाए, ये राष्ट्रीय कानूनों के समान संरक्षण कानून नहीं साथियों, समान तो नहीं होता, यहाँ का मजबूत होता है। बाघ अभ्यारण्यों में वन्य जीवों अभ्यारण्यों की तुलना में कम सुरक्षा प्राप्त है, नहीं साथियों ज्यादा है, कम कहाँ है, ये भी नहीं होगा। बाघ अभ्यारण्यों को अन्य संरक्षित क्षेत्रों की तुलना में अधिक मजबूत कानून संरक्षण प्राप्त है, यस यही सही है। तो विकल्प नंबर आपका सी हो जाएगा, क्योंकि जो बाघ अभ्यारण्य होते हैं उनका कानून अन्य क्षेत्रों से जगह मजबूत होता है। आगे देखें हम लोग 25 में, विजयनगर साम्राज्य के दौरान 16वीं शताब्दी में निर्मित लेपाक्षी मंदिर आंध्र प्रदेश के किस जिले में? तो आप लोग को साथियों मालूम है लेपाक्षी मंदिर कहाँ है, ये आंध्र प्रदेश में। तो आंध्र प्रदेश का वो जिला पूछ लिया है तो अनंतपुर में है। तो विकल्प नंबर बी आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में यह मंदिर है, और जो अनंतपुर आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में है, जिला पूछा है। आगे देखें हम लोग 26 का, अंतरराष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, अंतरराष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ एक अंतरराष्ट्रीय स्तर पर प्रकृति को बचाने का जो एक संघ है, 2024 में जारी मैंग्रोव पहले व्यापक वैश्विक मूल्यांकन शीर्षक क्या है? 2024 में जारी हुआ है मैंग्रोव के पहले व्यापक वैश्विक मूल्यांकन। तो मैंग्रोव के ये जो वैश्विक मूल्यांकन है इसके शीर्षक क्या है? तो इसके टाइटल को पूछा जा रहा है, इसका टाइटल क्या है साथियों? इसका टाइटल यहाँ पर दिया है वैश्विक मैंग्रोव संकट रिपोर्ट, ये तो नहीं है, ये नहीं है। और मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र की लाल सूची, ये साथियों जो इसी है बचाने के लिए मैंग्रोव को ये संदर्भित है। तो मैंग्रोव से सुरक्षा संबंधित मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र की लाल सूची यानी रेड लिस्ट, तो यही है, विकल्प नंबर बी हो जाएगा आपका, यही सही है जो इसका टाइटल है ये।
आगे देखें, शेख निजामुद्दीन औलिया के संबंध किससे खराब थे? साथियों वही तुगलक वंश के संस्थापक गयासुद्दीन तुगलक का संबंध शेख निजामुद्दीन औलिया के संबंध सही नहीं थे, बाकी लगभग सबसे सही थे। आगे देखें तो साथियों ये संगम राजवंश से संबंधित यहाँ पर दिया है। तो संगम राजवंश के संदर्भ में आपको दो कथन दिया है और दोनों कथनों को पढ़कर बता देना है कौन सा उत्तर हमारा सही है। तो साथियों चले हम लोग बताएं हमारा कौन सा उत्तर सही है। तो बहुत अच्छा प्रश्न, आगे देखते हैं हम लोग हमारा क्या है। तो आप लोग जानते हैं विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में राजवंश के जो संगम राजवंश के संस्थापक हैं वो हरिहर और बुक्का थे। हरिहर और बुक्का ये संगम राजवंश के संस्थापक हैं। तो ये तो बात यहाँ पहला लिख दिया, तो पहला तो सही है, इसमें कोई डाउट नहीं। और देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर एक बांध बांध का निर्माण करवाया था। तो साथियों यह देवराय प्रथम ने तुंगभद्रा नदी पर बांध का निर्माण करवाया था, तो ये भी बात सही है, यही करवाया था। हरिहर द्वितीय मदुरै की सल्तनत को समाप्त किया था, तो साथियों ये बात यहाँ पर गलत है, वह बुक्का ने समाप्त किया था, तो ये बात गलत है, हरिहर द्वितीय ने नहीं समाप्त किया था, यहाँ पर ये बात गलत हो गई। तो बुक्का के शासनकाल के दौरान मदुरै की जो सल्तनत है वो समाप्त हुई थी। तो ये तीन गलत हो गया आपका, तो एक और दो सही है, बी केवल उत्तर होगा। आगे देखें हम लोग उनतीस के, यहाँ सूची मिलान वाले सवाल हैं साथियों, बहुत गजब, मिलान वाले सवाल गलत नहीं होने चाहिए साथियों। यहाँ पर देखें हम लोग क्या दिया है, यहाँ पर एक तरफ है सल्तनत प्रशासन दिया गया है और दूसरी तरफ यहाँ विशेषता दी गई है, किस सल्तनत प्रशासन की क्या विशेषता थी उसी को हमें दिया है साथियों, बहुत अच्छा। तो जो हमें सबसे ज्यादा क्लियर हो उसी को मिला देंगे तो उत्तर अपने आप निकल आ जाएगा, हमारा उत्तर गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर देखते हैं खालसा भूमि एक तरह की साथियों सरकारी भूमि होती थी जो सीधे सुल्तान के अधीन होती थी, इसको हम इसको मिला दिए, तब हमें एक ही सबसे ज्यादा क्लियर था, अन्य में हमें कंफ्यूजन है मान लीजिए, तो इसका मतलब डी चार पे होना चाहिए। तो एक ही ऐसा ऑप्शन है यहाँ डी चार के साथ है और कहीं नहीं थी, इसका मतलब आंख मूंद कर हम लगा सकते हैं उत्तर हमारा बी होगा, क्योंकि डी चार के साथ केवल इसी में है। तो इसका मतलब अब साथियों हमें पता चला कि हमें ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कैसे करना है। आपके पास जानकारी आधी अधूरी हो फिर भी आप लड़कर उत्तर को निकाल सकते हो। तो देखें यहाँ पर, तो नायब जो होता है साथियों राज के उप प्रमुख, विकल्प नंबर ये ए से मिल जाएगा, और ये जो मंसूर है साथियों ये आ जाएगा निवेश पत्र से संबंधित, और मुक्ति प्रांतों के राज्यपाल से संबंधित हो जाएगा। तो यही सही है, विकल्प नंबर आपका बी होगा उत्तर में।
आगे देखें तीस में, तो यहाँ पर साथियों सिजदा प्रथा थी। सिजदा प्रथा यानी सर पटक कर जो जो प्रणाम करना, और एक पाबोस थी मतलब पैर को चूमने की प्रथा, ये लागू किया था बलबन ने। विकल्प नंबर ये बी हो जाएगा, तीस का आपका बी हो जाएगा साथियों, बलबन का शासनकाल। तो बलबन जानते हैं एक बहुत ही कठोर दरबार, दरबार के जो अनुशासन था बहुत ही कठोरता से लागू किया गया था प्रथाओं को। आगे देखें, यहाँ पर साथियों जो इकतीस में दिया है हमें क्या दिया है, कोणार्क के सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर जो कोणार्क में है उसके मंदिर के निर्माता के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये साथियों जो निर्माता है ये उड़ीसा में है ये कोणार्क, आप लोग जानते हैं कोणार्क मंदिर कहाँ है? ये कोणार्क ये सूर्य मंदिर है एक तरह का, बहुत लोग कंफ्यूजन होंगे, कोणार्क एक सूर्य मंदिर है जो उड़ीसा के, उड़ीसा में है। तो ये आपसे पूछ रहा है इसके निर्माता के रूप में किसे जाना जाता है? तो साथियों गंग वंश के संस्थापक इसके माने जाते हैं। तो गंग वंश को एक अलग से नाम से ये चोड गंगा जान, चोड गंगा नाम से जाने जाते हैं। तो ये गंग है या चोड गंगा, विकल्प नंबर डी हो जाएगा। आगे देखें हम बत्तीस में, तो यहाँ पर साथियों जो हमें दिया है बत्तीस वाले में, एक तरफ साथियों हमें दे दिया है यहाँ हड़प्पा संबंधा से संबंधित स्थल दे दिया है पहली सूची में, दूसरी में दे दिया है विशेषता। तो कौन सी विशेषता किस हड़प्पा स्थल से संबंधित है उसे मिलाकर हमारा जो सेट बन रहा है उसी में मिला देना है हमें। तो बहुत अच्छा, चले हम लोग देखते हैं, मिलाते हैं। देखें हड़प्पा से क्या मिला है साथियों, बृहत स्नाना, बृहत स्नानागार मिला है। तो साथियों ये एक तरह से इंग्लिश में इसे ग्रेट बाथ बोलते हैं, ग्रेट बाथ ये मोहनजोदड़ो से मिला है। तो मोहनजोदड़ो से क्या मिला है, बृहत स्नानागार, ये साथियों हो गया। और लोथल से हमें क्या मिला है, गोदी मिला है। गोदी का मतलब ये, ये यहाँ पर डैकयार्ड दिया है, एक तरह से आप बंदरगाह समझ लीजिए, तो ये गोदी से मिला है। आजकल तो फिलहाल गोदी किसी और को भी कहा जाता है। तो कालीबंगा से ये जूता हुआ खेत मिला हुआ है। और एक हमारा जो बच गया है हड़प्पा, ये कब्रिस्तान के साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुए हैं। तो इस हिसाब से हमारा उत्तर कौन होना चाहिए, ए वाला दो पर गया, बी वाला तीन पर गया, तो इसका मतलब ये उत्तर सी होना चाहिए, यही वाला सी उत्तर होगा हमारा। आगे देखें हम लोग, तो तैंतीस में क्या कह रहे हैं, पुष्यभूति राजवंश के संदर्भ में जानकारी के लिए कौन से दो मुख्य ऐतिहासिक स्रोत हैं? तो ऐसा कौन सा दो मुख्य ऐतिहासिक स्रोत है पुष्यभूति राजवंश के जानकारी के लिए? तो साथियों पुष्यभूति राजवंश की जानकारी के लिए एक हर्षचरित है। हर्षचरित क्या है साथियों? एक जो हर्ष थे, शासक हर्ष थे, बहुत ही प्रभावशाली अपने समय के शासक थे हर्ष।
हर्ष थे तो उनके दरबार में एक रहते थे बाणभट्ट। तो बाणभट्ट यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ शॉर्टकट में, तो बाणभट्ट, तो बाणभट्ट साथियों उनके दरबारी थे, दरबारी कवि एक तरह से कर सकते हैं। वही बाणभट्ट ने इस हर्षचरित को लिखा था। हर्षचरित में हर्ष के जीवनी है एक तरह की, एक ये बताती है पुष्यभूति राजवंश के बारे में, और एक बताती है चीनी यात्री ह्वेनसांग, उसका जो यात्रा है ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांत ये बताता है। तो ये और ये दो ही पूछा है, तो दो ही यही बातें हैं। तो एक और तीन हमारा उत्तर होना चाहिए, ए वाला हो जाएगा तैंतीस का ए। चले हम लोग, ये एक और तीन होना चाहिए साथियों, मैंने गलत लगा दिया यहाँ, ये डी वाला होगा, ये डी एक और तीन बताया सही था, मैं टिक गलत लगा दिया। आगे देखें चौंतीस में, तो हर्षवर्धन के संदर्भ में कौन से कथन सही है? तो हर्षवर्धन के संदर्भ में अभी वही जो हर्षवर्धन आए थे तो उन्हीं के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो उन्होंने प्रभाकर वर्धन का स्थान लिया। तो साथियों ये बात यहाँ पर पहला वाला तो गलत होना चाहिए। तो दूसरा देख लेते हैं, उन्हें प्रियदर्शिका नाटक लिखा था, यस ये तो सही बात है, इसमें कोई डाउट नहीं है, प्रियदर्शिका नाटक लिखा था उन्होंने। और उन्होंने सकल उत्तरापथ की उपाधि धारण की थी, यानी वो जो टाइटल रखे थे सकल उत्तरा उत्तर पथनाथ, सकल उत्तर पथनाथ की उपाधि उन्होंने रखी थी, ये भी बातें सही हैं। यानी दो और तीन ऑप्शन में रहना चाहिए क्योंकि हमसे सही पूछा है, तो जिसमें दो और तीन होगा वही हमारा उत्तर होगा। तो दो और तीन इसमें नहीं है, इसमें दो है लेकिन तीन ये नहीं है, तो यानी ए वाला नहीं हो सकता उत्तर और सी वाला नहीं हो सकता, यानी बी और डी में से उत्तर होगा। तो इसका मतलब प्रभाकर वर्धन, अभी हम ए वाले में भी क्लियर नहीं है क्योंकि ए वाला भी हमें क्लियर नहीं हुआ है। तो प्रभाकर वर्धन का स्थान नहीं लिया था साथियों, हर्ष ने जो है अपने भाई राज्यवर्धन का उत्तराधिकार बने थे। तो पहले साथियों प्रभाकर वर्धन थे, फिर एक राज्यवर्धन आए, फिर जो है हर्षवर्धन आए। तो हर्षवर्धन अपने भाई राज्यवर्धन का स्थान लिए थे, ये प्रभाकर का नहीं, तो ये गलत हो गया। यानी एक भी नहीं रहना चाहिए विकल्प में, यानी ये भी नहीं रहेगा, ये भी नहीं रहेगा, उत्तर आपका बी हो जाएगा। दो और तीन केवल सत्य है। आगे देखें हम लोग, चौंतीस हो गया, पैंतीस देखते हैं क्या है। पैंतीस वाले में साथियों हमसे जो पूछ रहे हैं कौन सा राजशेखर की कृतियां हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सी कृतियां राजशेखर की हैं, तो आप सही उत्तर बताइए पढ़कर जो है अच्छे से। तो चले हम लोग बताते हैं कौन सी राजशेखर की कृतियां हैं। कर्पूरी मंजरी है, काव्य मीमांसा है और विठल साल भंजिका है। ऋतु संहार ये तो कालिदास की है साथियों, तो ये किसकी है? ये ये कालिदास की है। तो ये बातें जो है गलत हो जाएगी, तो चार नहीं होना चाहिए विकल्प में, ये चार नहीं है, तो इसका मतलब उत्तर ए होगा। आगे देखें हम लोग छत्तीस में, आप लोग जानते हैं साथियों, महाराष्ट्र के एक जिला है महाराष्ट्र में औरंगाबाद। औरंगाबाद में एक स्थान है अजंता। उसी अजंता नामक स्थान पर एक गुफा है। उस गुफा में गुप्त वंश की कुछ चित्रकलाएं हैं जो आज भी बहुत ही फेमस है। तो वही अजंता चित्रकला के संदर्भ में आपको कथन दिया है, सही कथन आपको बताना है। तो सही कथन बनाकर सही उत्तर दीजिए। तो अजंता के दुर्लभ चित्रों की जानकारी सबसे पहले जेम्स अलेक्जेंडर ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की पत्रिका के माध्यम से उपलब्ध कराई थी। यस साथियों, ये अजंता की जो चित्रकला है वह जेम्स अलेक्जेंडर से इसे संबंधित है। वह जो बात कही गई है बिल्कुल सत्य है। सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में गुप्त काल के दौरान ये चित्र बनाए गए थे। तो साथियों मैंने पहले ही बता दिया था, बिल्कुल सही है। तो दोनों कथन सही होगा। छत्तीस का आपका जो उत्तर होना चाहिए साथियों, वो उत्तर होगा आपका सी हो जाएगा। तो छत्तीस का उत्तर आपका सी नहीं ए होगा साथियों ना, ए होगा। मैंने सोचा कि सी में दोनों होते हैं, ज्यादातर दोनों सी में रहते हैं, तो मैंने उसी हिसाब से बोल दिया। आगे देखें सैंतीस में क्या है, सिंपल सा सवाल। एक तरफ आपके कुछ व्यवसाय दिए गए हैं, जाति चोल शासन के जो संबंध में जो जाति थी वो एक तरह से जाति दिया गया है और उन जातियों का व्यवसाय क्या था ये है, और जो मिसमैच है उन्हें बताइए। गावुंडा ये जो कृषक से संबंधित थे, हेगडे राजस्व अधिकारी थे, करण कृषिविद थे। तो ये सब सही है अपनी जगह पर। तो इसका मतलब ये सब जो हम क्लियर हैं ये सब अपनी जगह पे सही है और इसका हमें नहीं क्लियर है। तो इसका मतलब साथियों ये जो सैंतीस में है ये तो गलत होगा साथियों। ये कायस्थ भी शास्त्री से संबंधित है, क्योंकि यह कायस्थ थे साथियों, ये शास्त्री संबंधित है। तो इसका मतलब जो है ये होना चाहिए हमारा, तो ये सी वाला गलत होगा, यानी सी गलत पूछा ना तो सी गलत होगा क्योंकि ये सही है। तो बी अपनी जगह पे सही है, सी अपनी जगह पे सही है, ए अपनी जगह पे सही है, सी गलत है तो सी ही हमारा उत्तर होगा। आगे देखें अड़तीस में, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द राज्य के अधिकारियों को श्रम सेवाएं प्रदान करने के लिए ग्रामीणों को उत्तरदायित्व दर्शाता है? तो कौन सा शब्द राज्य के अधिकारियों को श्रम सेवाएं प्रदान करने के लिए ग्रामीणों को उत्तरदायित्व ये एक तरह से दर्शाता है, ये कौन सा है साथियों हमारा? तो ये मुत्तयाल है, विकल्प नंबर डी हो जाएगा, ये डी हो जाएगा। मुत्तयाल राज्य के अधिकारियों को श्रम सेवाएं प्रदान कराने के लिए ग्रामीणों को उत्तरदायित्व को ये संदर्भित करता है। एक तरह से साथियों यहाँ दिया है हमें, देखें उनतालीस में विजय प्रशस्ति रचना किसने लिखी है? तो विजय प्रशस्ति रचना किसने लिखी है? श्रीहर्ष, उमापति, धर, हलायुध, लक्ष्मण सेन। तो किसने साथियों? श्री हर्ष ने। विकल्प नंबर ए हो जाएगा, श्री हर्ष ने लिखा है। तो प्रसिद्ध कवि श्री हर्ष विजय सेन की स्मृति में, नाम ही है तो विजय सेन की स्मृति में विजय है तो विजय सेन की स्मृति में यह जो है, यह विजय प्रशस्ति की रचना की थी। आगे देखें हम लोग यहाँ। यहाँ साथियों देखें, बहुत ही अच्छा सवाल है चालीस में, भास्कर द्वितीय द्वारा रचित सिद्धांत शिरोमणि के भागों और उनके विषयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा युग्म सही है? तो आप लोग जानते हैं एक बहुत ही प्रसिद्ध जो है हमारे ये जो खगोलविद भास्कर द्वितीय जिनका नाम है, तो उन्होंने एक जो है रचना लिखा था सिद्धांत शिरोमणि। यह चार भागों में विभाजित था, लीलावती, बीजगणित, ग्रह गणिका और गोलाध्याय। तो इन चार भागों में करा है, वो किससे संबंधित नहीं है? तो लीलावती साथियों, मतलब वो किससे, कौन सा सही है, सही पूछा है, सॉरी, तो जो सही है वही बताइए, तीन गलत हैं। तो लीलावती साथियों एक तरह से अंक गणित से संबंधित है, यहाँ प्रशासनिक गणित नहीं, अंक गणित जोड़ घटाना, जोड़ कर सकें, गुणा कर सकें, अंक गणित से संबंधित है, ये अंक गणित हो जाएगा। और यहाँ पर बीज गणित जो होता है, जानते हैं इसमें ये चर अचर, पॉजिटिव निगेटिव, ये सब बातें आती हैं, तो अवकलन से यानी ये कैलकुलस से संबंधित ये भी नहीं था, ये भी गलत हो गया। ग्रह गणिता, यह ग्रहों से संबंधित है, पृथ्वी से संबंधित या पृथ्वी के संबंधित गणित नहीं है, यह ग्रह से संबंधित है, तो ये भी गलत हो गया। गोलाध्याय, गोले की गणित, यस यही सही है, विकल्प नंबर डी वाला ये सही है, विकल्प नंबर ये डी सही है चालीस के संदर्भ में हमारा। आगे देखें तो आगे हम इकतालीस में जो देख रहे हैं, इकतालीस वाले में क्या करा है साथियों, इकतालीस में साथियों में जो दिया है यहाँ पर देखें एक मिनट, तो इकतालीस में जो दिया है लिंगायत आंदोलन के संदर्भ में, आप लोग जानते हैं लिंगायत आंदोलन कब बना, ये पहले शैव धर्म से संबंधित थे ये लोग, लिंगायत आंदोलन करने वाले लोग, लिंगायत आंदोलन के संदर्भ में। तो जैन अनुयायियों से इनका कुछ झगड़ा हो गया, ये अपना एक अलग जो है जो है बना लिए जो है धर्म। तो इसके संस्थापक बसव और चन्ना बसव थे, बसव थे और इनके चाचा भतीजे चन्ना थे। तो ये बात बिल्कुल सही है, तो ये सही है। उन्होंने जाति व्यवस्था और बाल विवाह का कड़ा विरोध किया, यस दोनों बातें सही हैं। लिंगायत आंदोलन जो हुआ था इसके संदर्भ में, तो इसी से संबंधित है। विकल्प नंबर यह हो जाएगा आपका इकतालीस का सी होना चाहिए ये वाला। तो आगे चले हम लोग देखते हैं, ये बसव और उनके भतीजे चन्ना बसव थे, ये बसव थे और इनके ये भतीजा थे चन्ना बसव। आगे देखें हम लोग बयालीस में, निम्नलिखित में से कौन सा रेगुलेटिंग अधिनियम 1973 से संबंधित है? तो ऐसा कौन सा रेगुलेटिंग अधिनियम है जो 1973 से संबंधित है? तो साथियों बहुत ही अच्छा सवाल यहाँ पर है। यहाँ पर नहीं तो नहीं पूछा है ना, निम्नलिखित में से कौन सा रेगुलेटिंग है सत्रह सौ सत्रह सौ तिहत्तर से संबंधित है। तो बंगाल के गवर्नर जनरल को बंगाल के गवर्नर जनरल नाम दे दिया गया। तो सॉरी साथियों, तभी तो मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ। यह जो है मल्टी विकल्प वाला या कथन वाला है ना, तो इसलिए कंफ्यूजन हो रहा था, ऐसा लग रहा था कुछ और कहना चाह रहा है। अब सही है। तो रेगुलेटिंग अधीन एक्ट से जो सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट लेकर आई थी ब्रिटिश सरकार, तो किससे संबंधित है, अपना सही उत्तर देना है। तो जानते हैं इसमें बंगाल के गवर्नर को बंगाल, ये बंगाल के गवर्नर, इसमें बंगाल का जो गवर्नर था उसको बंगाल का गवर्नर जनरल कर दिया गया, ये बात सही है। इसमें सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, एक मुख्य न्यायाधीश और तीन अन्य न्यायाधीश। तो सर्वोच्च न्यायालय कलकत्ता के मतलब ये इसमें तो इसमें क्या करा, पहला तो सही है हमारा। और जानते हैं इसमें सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, वह सुप्रीम कोर्ट जो वहां की जनता, पूरी जनता थी, पूरी जनता के लिए नहीं था, वो कंपनी के जो मनमानी न कर सके उसको नियंत्रण करने के लिए ले आया गया था। तो निवासियों पर अधिकार क्षेत्र प्रदान किया, निवासियों के लिए नहीं साथियों, कंपनी पर। तो ये दो गलत हो गया। तो दो जहां जहां दो है वो उसे गलत कर दीजिए, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत, इसका मतलब उत्तर आपका बी होगा। क्योंकि साथियों जो सुप्रीम कोर्ट बनी थी सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से, वह जनता के भलाई के लिए नहीं बनी थी, इसका वो उद्देश्य नहीं था, वो कंपनी पर जो है कंट्रोल करने के उद्देश्य से बनाई गई थी। तो इसका मतलब एक तीन चार पांच सही है। भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी, कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना आदेश दिया, यही बात सही है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी कर्मचारियों ने निजी व्यापार में शामिल होने पर प्रतिबंध लगा दिया, तो सब सही है, केवल दो गलत था। आगे देखें तो तिरालीस में क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी से संबंधित है? तो आप लोग जानते हैं सत्रह सौ चौरासी से संबंधित कौन है उसे बताना है। तो यह अधिनियम भारत में कंपनी के क्षेत्रों को भारत में ब्रिटिश अधिकार कहा जाता है, कहा जाता है कि नहीं कहा जाता हमें नहीं मालूम, अभी इसे हम पेंडिंग में रखते हैं। दूसरा पढ़ लेते हैं, हो सकता है हमें एलिमिनेशन से लग जाए। इसने ईसाई मिशनरियों को भारत में आने की अनुमति दी है। साथियों सरासर गलत कह रहा है। ईसाई मिशनरियों यानी ईसाई वहां के जो मिशनरी थे, एक तरह का ईसाई जो जो धर्म से संबंधित लोग थे, उनको भारत में भेजा गया कि आप लोग जाइए भारत में ईसाई का धर्म प्रचार कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को ईसाई बनाइए। तो ये 1813 में ये आया था साथियों, सत्रह सौ चौरासी में नहीं। तो ये बात तो गलत हो गई दूसरी। तो जब दूसरी गलत हो गई तो इसका मतलब ये जहां जहां दो होगा वो उत्तर नहीं हो सकता।
अब साथियों इसको सीधा सा मतलब दिखाई दे रहा है हमें, झलक रहा है हाँ उत्तर यही होना चाहिए। बाकी ये दोनों कथन सही हैं तो उत्तर यही होगा, एक तीन चार। आगे देखें हम लोग चौवालीस में, चौवालीस में साथियों जो हमसे पूछ रहा है, एक तरफ हमको चार्टर एक्ट दिया है, दूसरी तरफ उसकी विशेषता दिया है। कौन सी चार्टर एक्ट विशेषता क्या है? तो आप लोग जानते हैं सत्रह सौ तिरानवे चार्टर एक्ट अधिनियम क्या था, ये जो है कार्नवालिस लाया था इसे, एक तरह का अस्थाई जो जमींदारी व्यवस्था लाया था जो है शक्ति विस्तार करने के लिए, तो ये इससे संबंधित हो जाएगा। किससे संबंधित होगा? ये दूसरे से हो जाएगा। 1813 का चार्टर एक्ट अभी मैंने बताया, ईसाई मिशनरियों को भारत में आने का अधिकार दिया गया था, इससे हो जाएगा। इसका मतलब साथियों ए दो पर आएगा, बी तीन पर, ए दो पर बी तीन पर, यानी अब हमें पता चल गया कि हमारा उत्तर इन्हीं दोनों में से होगा, ये दोनों तो नहीं हो सकते। अब अब जो है 1833 का जो चार्टर एक्ट होगा, ये बंगाल के गवर्नर को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया, तो यस ये इस पर चला जाएगा, और एक हमारा बचा है वो इस पर चला आएगा, यानी अब हमारा कंफर्म हो गया उत्तर डी होगा, डी वाला। आगे देखें हम लोग, अब उत्तर हमारा कौन होगा, डी। आगे देखें 45 में क्वेश्चन साथियों यहाँ बड़े हैं लेकिन कोई दम नहीं है इस प्रश्न में, सिर्फ हमें थोड़ा सा एलिमिनेशन मेथड लगाएंगे तो आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। आगे देखें, भारत में केंद्र राज्यों के बीच विधायी संबंधों के बारे में कथनों पर चर्चा कीजिए। तो साथियों केंद्र राज्य विधायी संबंध के बारे में तो इसके बारे में बताना है। तो संसद भारत के संपूर्ण क्षेत्र या किसी भी भाग के लिए कानून बना सकती है। साथियों ये तो हम जान ही रहे हैं बहुत दिन से कि हाँ संसद जो है वो पूरे भारत के लिए कानून बना सकती है या उसे किसी क्षेत्र के लिए, तो ये बात सही है, यानी विकल्प में एक रहना चाहिए। तो आगे हम लोग देखते हैं, तो साथियों आगे अगर हम लोग देखें तो हमारा आगे क्या कह रहा है छियालीस में, तो यहाँ पर हमने उत्तर को अच्छा पूरा नहीं देखा, एक मिनट। तो भारत में ये तो हमारा सही हो गया, किसी भी कानून के लिए बना सकते हैं। केंद्र राज्य विधायी संबंधों के तीन पहलू हैं, तो नहीं साथियों चार पहलू हैं, आप लोग देख लीजिएगा इसके चार पहलू हैं, तो दूसरा गलत हो गया, तो ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, यानी दो गलत हो गया। तो जहां जहां दो है काट दीजिए, क्योंकि हमसे सी सही पूछा है, तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। आगे देखें हम लोग छियालीस में, एक तरफ साथियों हमें व्यक्ति दिया है और दूसरी तरफ उसकी क्या भूमिका थी वो दिया है। तो हमें जानते हैं साथियों बी एन राव, कौन भूल सकता है इनको, ये जो है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार, और ये हो गए ये प्रेम बिहारी नारायण संविधान का मुख्य प्रारूपकार, तो ये हो गए, ये फारूक खान नहीं साथियों, ये तो ये हैं प्रेम बिहारी भारतीय संविधान के सुलेखक हैं, ये हो गए। और इसका मतलब ए दो पर आएगा, डी चार पर, ए दो पर, डी चार पर, तो इसका मतलब उत्तर हमारा डी होना चाहिए। तो यस, ये डी होगा उत्तर, तो डी उत्तर हो गया, इसका मतलब जो है बी वाला तीन पर जाएगा, तो ये वाला यहाँ पर चला आएगा और ये वाला यहाँ पर, तो डी हमारा उत्तर होगा, कौन होगा, डी होगा, ये वाला। आगे देखें सैतालीस में, सैतालीस में साथियों हमें दिया है, एक तरफ हमें दे दिया है विषय वस्तु, दूसरी तरफ शामिल अनुच्छेद, तो एक तरफ विषय वस्तु, दूसरी तरफ शामिल अनुच्छेद, उसी में बताना है। तो नागरिकता हमें जानते हैं किस अनुच्छेद से संबंधित साथियों, अनुच्छेद पांच से सात भाग दो, मौलिक अधिकार भाग तीन, अनुच्छेद जो है बारह से पैंतीस, ये हो गया। और राजनीति निर्देशक तत्व, तो ये क्या हो गया साथियों, ये छत्तीस से इक्यावन हो गए, और केंद्र सरकार बावन से एक सौ इक्यावन। इसका मतलब साथियों हमारा ए वाला दो पर, बी वाला तीन पर, ए वाला दो पर, बी वाला तीन पर, और सी वाला जो है एक पर। तो इसका मतलब ये हमारा उत्तर जो आना चाहिए ये डी होना चाहिए, सैतालीस का डी। बहुत अच्छा, आगे चले हम लोग देखते हैं अब अड़तालीस में हमारा क्या कह रहा है। एक तरफ हमें स्रोत दिया गया है, दूसरी तरफ संविधान में लिए गए प्रावधान। तो कौन सा संविधान में प्रावधान कहाँ से लिया गया है ये बात हमको बतानी है, मिलाकर विकल्प में बता देना है। तो ऑस्ट्रेलिया से ये समवर्ती सूची का संविधान लिया गया है, यस। दक्षिण अफ्रीका से संविधान में हेर फेर करने के लिए गया है, नाम से ही दक्षिण अफ्रीका, इसमें फ है और फ से हेर फेर होता है, तो इसका मतलब संशोधन हो गया, हेर फेर मतलब संशोधन करना, तो ये आ जाएगा इससे। अब इसका मतलब ए एक पर होना चाहिए, सी तीन पर, तो इसका मतलब आपका का उत्तर बी हो जाना चाहिए ये वाला। तो जो हमें क्लियर हो उसी को हम पहले मिला लेते हैं, उसके बाद हम एलिमिनेशन से लगा देते हैं। तो इसका उत्तर यही होगा, इसका मतलब बी वाला हमारा तीन पे चला आएगा, ये बी वाला दो पर, सी वाला तीन पर और डी वाला चार पर, और जो हमारा एक बचा है इस पर, सीधा सीधा सब मिले हुए हैं। तो मिजोरम समझौता किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे साथियों? मिजोरम समझौते से संबंधित सवाल है यहाँ। तो मिजोरम समझौता किस वर्ष, मिजोरम यानी मिजोरम समझौते पर किस वर्ष हस्ताक्षर किया गया था? तो 1986 में साथियों केंद्र सरकार और एक वहां की संस्था थी मिजो नेशनल फ्रंट, तो ये 1986 में यानी केंद्र सरकार थी और किसके मध्य जो है मिजो नेशनल फ्रंट। आगे देखें पचास में एक तरफ साथियों में यहाँ अधिनियम दिया गया है, दूसरी तरफ वर्ष दिया है। कौन सा अधिनियम किस वर्ष आया था इसी संबंध में है, बहुत अच्छा सवाल है। तो राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 में आया था, यस, इसको तो आप लोग जानते हैं। और आंध्र प्रदेश राज्य अधिनियम उन्नीस सौ तिरपन में आया था, इसको आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं। और एक साथियों यहाँ पर है हिमाचल प्रदेश बिलासपुर जो है अधिनियम। तो साथियों जो हिमाचल प्रदेश बिलासपुर अधिनियम है तो ये आया था चौवन में, तो ये तब आया था। और बचा हमारा एक ये इक्यावन में आया था। तो इसका मतलब ए दो पर, बी तीन पर, ए दो बी तीन सी एक, तो डी हो जाना चाहिए हमारा उत्तर, डी वाला। आगे देखें, नगर पालिका अधिनियम 1955 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो नगर, सॉरी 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 नगर पालिका पढ़ दिया, नागरिकता अधिनियम 1955 के संदर्भ में, तो आप ये उसी संदर्भ में कौन सा बातें सही हैं इसको बताना है। तो आप लोग जानते हैं, कह रहा है कि इसमें नागरिकता प्राप्त करने के चार तरीके बताएं। चार तरीके नहीं साथियों, नागरिकता अधिनियम 1955 में नागरिकता प्राप्त करने के कुल पांच तरीके बताया है, वो आप लोग जानते हैं। एक तो जन्म के आधार पर, और एक वंश के आधार पर, और एक नागरिकता अर्जन, जैसे हम लोग यहाँ रहकर आवास के आधार पर ले लेते हैं। एक होता है रजिस्ट्रेशन के माध्यम से, एक कोई क्षेत्र अगर शामिल हो गया जैसे सिक्किम हुआ था उस तरह से, कुल पांच हैं। तो राष्ट्रमंडल यानी ये गलत हो गया, ये राष्ट्रमंडल नागरिकता का प्रावधान किया गया है, तो यस दूसरा सही है, तो इसमें तो केवल दो हो जाएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार भारत में नागरिकों और विदेशियों दोनों के लिए मौलिक अधिकार है? तो साथियों ऐसा कौन सा अधिकार है जो भारत में नागरिकों और विदेशियों दोनों को मौलिक अधिकार है? तो पहले आप ये जान लीजिए, अनुच्छेद जो ये फंडामेंटल राइट्स होते हैं मौलिक अधिकार, तो मौलिक अधिकारों में जो अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद सोलह, अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद उनतीस और अनुच्छेद तीस, ये पांच अनुच्छेद ऐसे होते हैं जो विदेशियों को प्राप्त नहीं है, केवल भारत भारतीय नागरिकों को प्राप्त है, और बाकी जितने मौलिक अधिकार हैं वो दोनों को प्राप्त हैं। तो इसका मतलब सार्वजनिक रोजगार मामले में अवसर की समानता, ये तो सोलह से हो गया, इसका मतलब ये भी प्राप्त नहीं होगा दोनों को।
इसका मतलब सार्वजनिक आदि यहाँ पर क्या है, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, अनुच्छेद 19 से संबंधित हो गया, ये भी विदेशियों को प्राप्त नहीं है। धर्म, वंश, मूल, जाति के आधार पर उनके साथ भेदभाव किया जा सकता है, ये भी है, तो ये भी मतलब है। और कौन सा दोनों को प्राप्त है, तो ये कारखानों में बच्चों को रोजगार प्रतिबंध, यानी न तो भारतीय के बच्चे चौदह साल से कम जो हैं वो कारखानों में काम कर सकते हैं, न तो विदेशियों के, ये दोनों को प्राप्त है। तिरपन में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान स्वतंत्रता के अधिकार में शामिल नहीं है? तो ऐसा कौन सा प्रावधान है जो स्वतंत्रता के अधिकार, स्वतंत्रता के अधिकार आप लोग जानते हैं अनुच्छेद 19 से लेकर अनुच्छेद 22 तक संबंधित हैं, चार अनुच्छेद। तो 19 में जानते हैं वाक एवं अभिव्यक्ति सहित कुल छह स्वतंत्रताएं दी गई हैं। 20 में ये दोष सिद्धि से संबंधित दिया है और 21 में तो आप लोग जान ले हैं प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता है, 22 में गिरफ्तारी से संरक्षण है। तो यही सब बातें हैं यहाँ। तो यहाँ जो दे दिया है साथियों ये अनुच्छेद 30 से संबंधित हो गया है, ये धर्म की स्वतंत्रता है। तो यही विकल्प नंबर सी आपका उत्तर हो जाएगा। आगे देखें चौवन में, तो यहाँ पर साथियों जो दिया है ओबीसी वर्ग में क्रीमी लेयर की पहचान के लिए कौन सी समिति नियुक्त की गई थी? तो ओबीसी में जो क्रीमी लेयर है उसकी पहचान के लिए रामनंदन समिति गठित की गई थी, विकल्प नंबर डी हो जाएगा आपका। आगे हम लोग देखें, और ये जो मंडल आयोग है इसके तहत तो ओबीसी को आरक्षण मिला था। आगे देखें पचपन में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, उन्हें उत्तर से दक्षिण दिशा में सजाइए। तो दिल्ली रीज, राजमहल पहाड़ियां, गिरी रेंज, इलायची, इलायची कार्डामम पहाड़ियां बोला जाता है, ये साउथ में है, इसका मतलब ये सबसे दक्षिण में होना चाहिए, सबसे दक्षिण में होना चाहिए। तो इसका मतलब चार सबसे अंत में होना चाहिए, तो चार सबसे अंत में यही है, इन्हीं दोनों में से कोई उत्तर होगा। तो सबसे पहले यहाँ दिल्ली आ जाएगा क्योंकि दिल्ली सबसे उत्तर में है, फिर राजमहल पहाड़ियां हैं, तो फिर ये है, तो इसका मतलब ये बी आपका उत्तर हो जाना चाहिए। आगे देखें तो साथियों हम पचपन क्वेश्चन तक अभी देखकर इसको छोड़ रहे हैं, आगे के हम पचपन क्वेश्चन देख लिए हैं और इसके आगे के जो प्रश्न हैं इसको हम पार्ट टू में करेंगे क्योंकि थोड़ा समय का अभाव है, मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम है गले में, तो इसलिए हम इसको पचपन के बाद जितने भी प्रश्न हैं हम लोग पार्ट सेकंड में कर लेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से, क्योंकि अभी बोलने में थोड़ा सा असहज महसूस कर रहा हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।